अध्याय दस। Shabd Dhun.
प्रश्न 209 आँखों के केंद्र तक पहुँचने से पहले जो कुछ भी हमें सुनाई देता है, वह शब्द नहीं है? उससे पहले तो कुछ आसपास की आवाज़ें ही सुनाई देती हैं। और
आपको शब्द तो सुनाई देता है, पर वो आपको ऊपर की ओर खींचेगा नहीं। आप उसका आनंद लेते हैं, उसे सुनते हैं, उसकी शांति और सुख का अनुभव करते हैं। लेकिन जब तक आप तीसरे तिल पर एकाग्र नहीं होंगे, तब तक ये शब्द आपकी सुरत को ऊपर की ओर नहीं खींचेगा और तीसरे तिल तक सुमिरन और ध्यान के द्वारा ही पहुँचा जा सकता है।
अगर तीसरे तिल पर हम केवल सुमिरन के द्वारा ही पहुँच सकते हों तो क्या शब्द को सुनने की कोशिश करना समय को बर्बाद करना नहीं है?
नहीं, ये समय की बर्बादी नहीं है, क्योंकि हमें शब्द धुन को सुनने की भी आदत डालनी है। चाहे हमें कुछ भी सुनाई ना दे, फिर भी हमें शब्द को सुनने के लिए समय देना चाहिए, ताकि हमारे अंदर उस शब्द धुन को सुनने की आदत पैदा हो जाए जो हम सबके अंदर गूंज रही है। भजन और सुमिरन दोनों ही आवश्यक हैं। आप इनमें से एक की ओर से लापरवाह होकर दूसरे का अभ्यास नहीं कर सकते।
प्रश्न 210 आरंभ में जब हम ज़्यादा समय सुमिरन में लगाते हैं, तब भी क्या यह ज़रूरी है कि हर बार जब हम सुमिरन के लिए बैठें तो कुछ समय शब्द धुन को भी दें, चाहे हम कुछ सुन पाएँ या नहीं?
जब आप पूरे समय के लिए बैठें तो ये अच्छा होगा कि आप सुमिरन से अपना अभ्यास शुरू करें और शब्द सुनने से समाप्त करें। आप सुमिरन को ज़्यादा समय और शब्द सुनने को कम समय दे सकते हैं, पर एक ही बैठक में ये दोनों अभ्यास करना हमेशा बेहतर है। लेकिन कभी आप इन दोनों का अभ्यास ना कर सकें और केवल सुमिरन करना चाहें तो कर सकते हैं। किसी समय यदि आपकी इच्छा केवल शब्द सुनने की है तो शब्द ही सुने, इसमें कोई हर्ज नहीं है।
प्रश्न 211 महाराज जी, यदि हम सुमिरन के बाद शब्द सुनना शुरू करते हैं और शब्द धुन को नहीं पकड़ पाते तो हमारा ध्यान बहुत जल्दी तीसरे तिल से बाहर आ जाता है। आपने नामदान के समय फरमाया था कि हमें तीन चौथाई समय सुमिरन के लिए और एक चौथाई समय शब्द धुन को सुनने के लिए देना चाहिए, लेकिन शब्द धुन को करीब एक घंटा ज़रूर देना चाहिए। यदि सत्संगी को ऐसा महसूस हो कि शब्द धुन को सुनने की कोशिश से उसका ध्यान बहुत जल्दी बाहर चला जाता है, तो क्या ये अच्छा नहीं होगा कि वह नब्बे या पचानवे प्रतिशत समय सुमिरन में लगाए?
वो शत प्रतिशत समय भी सुमिरन में लगा सकता है। जब आपका मन शब्द धुन सुनने में नहीं लग रहा हो और बाहर की ओर भागता हो तो आप फिर से सुमिरन करना शुरू कर सकते हैं। कोई बंधन नहीं है कि इतना समय सुमिरन के लिए और इतना शब्द सुनने के लिए देना ही है। ये तो अभ्यास के समय का साधारण तौर से बंटवारा किया गया है, ताकि हमें केवल सुमिरन करने की ही नहीं, बल्कि शब्द को सुनने की भी आदत हो जाए। हमेशा यही अच्छा है कि हम दोनों के लिए समय दें। शुरू शुरू में सुमिरन के लिए अधिक और भजन के लिए कम। लेकिन अगर मन काबू में ना आए तो आप सुमिरन को अधिक समय दे सकते हैं। आप अपना पूरा समय ही सुमिरन में लगा सकते हैं। हम इन बातों में कट्टर नहीं हैं। कभी कभी शब्द सचमुच ही आपको खींचता है और आप शब्द के प्रति आकर्षित होते हैं। तब आप सुमिरन को छोड़कर शब्द धुन सुन सकते हैं। इसमें कोई हर्ज नहीं है। इस बारे में कोई कठोर नियम या पाबंदी नहीं है। लेकिन आम तौर पर हमें सुमिरन और शब्द धुन दोनों को ही समय देना चाहिए।
प्रश्न 212 सुमिरन के बाद जब हम आसन बदलकर Shabd Dhun सुनना शुरू करते हैं तो इस आसन बदलने की प्रक्रिया को सहज बनाने के लिए क्या हमें भजन के शुरू में थोड़ी देर तक सुमिरन को जारी रखना चाहिए?
नहीं, पहले आपको सुमिरन करना चाहिए, फिर शब्द धुन सुननी चाहिए।
प्रश्न 213 अभ्यास के समय जब सत्संगी सुमिरन कर रहा हो और उसकी आत्मा ऊपर की ओर सिमटे पर आँखों के केंद्र तक ना पहुँचे, तब क्या होगा? आँखों के केंद्र तक आत्मा के सिमटने से पहले क्या शब्द का सुनाई देना संभव है?
हाँ, पूरी एकाग्रता के बिना, पूरी तरह शरीर से ख्याल को समेटे बिना भी शब्द सुनाई देता है, पर वो शब्द आपको ऊपर की ओर अधिक नहीं खींचेगा। आप उस शब्द का आनंद लेंगे, उसे सुनेंगे, उसका रस लेंगे और आपका मन उसमें डूब जाएगा। आप बहुत खुश होंगे और आपको शांति तथा आनंद का अनुभव होगा। लेकिन जब तक पूरी एकाग्रता नहीं होगी, तब तक शब्द आपको ऊपर की मंजिलों की ओर नहीं खींचेगा।
प्रश्न 214 कहते हैं कि जो शब्द शुरू शुरू में सुनाई देता है, चेतना को सिमटाने में उसका कोई खास प्रभाव नहीं होता, पर क्या उसमें आत्मा को निर्मल करने की सामर्थ्य होती है?
हाँ, कोई भी आवाज़ या धुन जो आप शुरू शुरू में सुनते हैं, उसके प्रभाव से आत्मा निर्मल होती है। यहाँ तक कि शब्द की गूंज में भी आत्मा को निर्मल करने की शक्ति है। हर आंतरिक आवाज़ या धुन, चाहे वो किसी भी मंजिल की हो, आत्मा को निर्मल करने में सहायक होती है।
प्रश्न 215 गुरु के नूरानी स्वरूप तक पहुँचने से पहले क्या हमें कोई खास आवाज़ सुनाई देती है? मेरा ख्याल था कि ऐसी आवाज़ों में चेतना को ऊपर की ओर खींचने की असली ताकत नहीं होती।
नहीं, अंदर जो भी आवाज़ आप सुनते हैं, उसमें खींचने की कुछ ताकत होती है, लेकिन उसकी आकर्षण शक्ति एकाग्रता के द्वारा ही बढ़ती है। धुन में आकर्षण शक्ति हमेशा होती है, क्योंकि वो हमारे ध्यान को पकड़ती है, हमारे ध्यान को स्थिर रखती है, चाहे वो कैसी भी धुन या आवाज़ क्यों ना हो। लेकिन जब वो धुन स्पष्ट और साफ़ हो जाती है, तब और भी अधिक खींचने लगती है और हम उसमें और अधिक लीन होने में सफल होते हैं।
प्रश्न 216 क्या शब्द धुन का सुनना चेतना के ऊपर पहुँचने से पहले ही हमें एकाग्र होने में मदद करता है?
पूर्ण एकाग्रता में सुरत पूरी तरह शब्द से जुड़ जाती है। इसी प्रकार जब आप बाकी सारे विचार मन में से निकालकर शब्द से जुड़ जाते हैं तो वो एकाग्रता में सहायक होता है। लेकिन सुमिरन एकाग्र होने में अधिक सहायता देता है। सुमिरन की सहायता से और सब आवाज़ें धीरे धीरे चली जाती हैं, केवल असली शब्द धुन रह जाती है। आपका मन बाकी सब आवाजों से हट जाता है, जो कि आपका ध्यान बटा रही थी। वे आवाज़ें दूर हो जाती हैं और असली शब्द स्पष्ट हो जाता है।
प्रश्न 217 कहा जाता है कि तीसरे तिल पर दस प्रकार की आवाज़ें हैं और हमें उनमें से कोई भी तीन सुनने के लिए कहा जाता है।
नहीं, मैंने कभी किसी को यह कहकर भ्रम में नहीं डाला कि वहाँ दस प्रकार के शब्द हैं और आपको केवल तीन सुनने हैं। जो भी आवाज़ आप सुनते हैं, उसका दस प्रकार की आवाजों से उदाहरण दिया जा सकता है, न कि वहाँ पर दस आवाज़ें हैं। इसलिए जो भी आवाज़ आपको सुनाई दे, उसे सुने। सुमिरन तथा एकाग्रता की सहायता से बाकी आवाज़ें धीरे धीरे हट जाएँगी। असली धुन अधिक साफ़ और स्पष्ट हो जाएगी। वो आपको अपनी ओर खींचने लगेगी तथा आपके ध्यान को आकर्षित करेगी। एक आवाज़ से दूसरी आवाज़ में भेद करने की कोशिश मत कीजिए। तब आप यही निर्णय करने में लगे रहेंगे कि कौन सी आवाज़ आपको सुननी चाहिए और कौन सी नहीं। आपके लिए एक आवाज़ को दूसरी से अलग करना कठिन होगा और आपका मन भटकना शुरू कर देगा। यही उचित और व्यवहारिक है कि जो भी आवाज़ आपको सुनाई दे रही हो, उसी की ओर ध्यान दें। सुमिरन की सहायता से असली आवाज़ अधिक स्पष्ट हो जाएगी और दूसरी सब आवाज़ें धीरे धीरे गायब हो जाएँगी। तब हम अपने आप ही उस असली शब्द के संपर्क में आ जाएँगे।
प्रश्न 218।
अभ्यास के शुरू शुरू में शरीर को स्थिर करने को बहुत महत्व दिया जाता है।
मन को स्थिर करने पर ज़ोर दिया जाता है, तब शरीर तो खुद ही स्थिर हो जाता है। इस अभ्यास के प्रभाव से एक हद तक शरीर सुन्न हो जाएगा, लेकिन मकसद तो मन को स्थिर करने का है, शरीर को नहीं।
मेरा प्रश्न है कि Shabd Dhun को सुनने के लिए शरीर को फिर से क्रियाशील करने को क्यों कहा जाता है? सुमिरन के बाद भजन करने के लिए शरीर को क्यों हिलाया जाए? क्यों उसे फिर से सचेत किया जाए?
आसन बदलने से आपका कोई नुकसान नहीं होता। हम आसन बदलते हैं क्योंकि भजन के आसन में पूरे समय तक बैठना कठिन होगा और ऐसा करना व्यवहारिक नहीं होगा। शब्द को सुनने के लिए हमें भजन के आसन को अपनाना है। लेकिन अगर भजन के आसन में बैठे बगैर ही आपको शब्द सुनाई दे रहा है तो आप उसी आसन में बैठे रह सकते हैं। तब आसन को बदलना ज़रूरी नहीं है। अगर सुमिरन करते हुए आपको अच्छी एकाग्रता प्राप्त हो जाती है, आपका मन स्थिर हो जाता है और आप शब्द के संपर्क में हैं, तो आप उसी आसन में शब्द को सुन सकते हैं जिसमें आप सुमिरन कर रहे थे। आप उस आसन में भी शब्द के साथ जुड़ सकते हैं। कुछ लोग ऐसा करते भी हैं, लेकिन अगर आप आसन बदल लेते हैं तो भी आपकी एकाग्रता भंग नहीं होती। एकाग्रता तो मन की है, शरीर की नहीं।
प्रश्न 219 महाराज जी, क्या यह ज़रूरी है कि शब्द सुनते समय हाथ कानों में रखे जाएँ? यदि हम ऐसा न कर सकें तो?
मेरे ख्याल से शुरू शुरू में यह ज़रूरी है। हाथों का उपयोग करना हमेशा बेहतर है। पर जब शब्द स्पष्ट तथा ज़ोर से सुनाई देने लगे और आपको ऊपर खींचने लगे और आप तीसरे तिल पर एकाग्र हो सकें, तब हाथों का उपयोग करना ज़रूरी नहीं।
क्या कान बंद करने के लिए हाथों का ही उपयोग करना चाहिए या किसी तरह का डांट प्रयोग किया जा सकता है?
मेरे ख्याल से कानों में डांट नहीं लगाने चाहिए। ये बनावटी चीज़ें हैं। परमात्मा ने हमें सुंदर हाथ दिए हैं, हमें उनसे काम लेना चाहिए।
प्रश्न 220 महाराज जी, कानों में अंगूठे लगाने का मकसद क्या दूसरे लोगों की आवाजों से बचना है?
इसके दो कारण हैं। एक तो बाहर के शोर से बचना और दूसरा ये कि हमें ख्याल रहे कि हमें दाईं ओर से आने वाली आवाज़ को ही सुनना है। इसीलिए हमेशा दाईं ओर के कान को बंद किया जाता है, क्योंकि हमें दाईं ओर से आने वाले शब्द को ही सुनना है।
प्रश्न 221 महाराज जी, यदि कोई ऐसी निर्जन और शांत जगह में रहता हो जहाँ कोई भी आवाज़ या चीज़ ध्यान ना बटाए, क्या तब भी उनके लिए कानों पर अंगूठे रखना ज़रूरी होगा?
चाहे बाहर कोई शोर ना हो तो भी बेहतर यही है कि शब्द को सुनने के लिए भजन के आसन में बैठा जाए।
प्रश्न 222 महाराज जी, शब्द सुनते समय क्या दोनों कान बंद करने चाहिए? मैंने आपका एक पत्र पढ़ा है जिसमें आपने किसी सत्संगी को बाएँ कान से अंगूठा बाहर निकालने की सलाह दी है।
असल में जो शब्द हमें सुनना है, उसका कानों से कोई संबंध नहीं है। ये कान उस आवाज़ को नहीं सुन सकते। शब्द को सुनने के लिए हमारी चेतना या सुरत उस खास केंद्र यानी तीसरे तिल पर होनी चाहिए। हमारे बाहर के कान हों या ना हो, उस आंतरिक धुन को सुनने से इसका कोई संबंध नहीं है। लेकिन हमें कानों के द्वारा सुनने का इतना अभ्यास हो चुका है कि शुरू शुरू में हम अंतर में होने वाली Shabd Dhun को भी कानों की सहायता से सुनने की कोशिश करते हैं। और हम दायां कान ही क्यों बंद करते हैं, बायां कान क्यों नहीं? ये दाईं ओर अधिक ध्यान देने की आदत डालने के लिए किया जाता है, क्योंकि हमें दाईं ओर से आने वाली आवाज़ को पकड़ना है, बाईं ओर से आने वाली को नहीं। जब सुमिरन की सहायता से आवाज़ बहुत स्पष्ट और साफ़ हो जाएगी, तब आपको पता लगेगा कि शब्द दाईं ओर से आ रहा है या बाईं ओर से। तब आप दाईं ओर से आने वाले शब्द के प्रति चेतन रहेंगे और तुरंत शब्द के साथ जुड़ जाएँगे। पर जब तक आप ये निश्चित नहीं कर पाते कि शब्द दाईं ओर से आ रहा है या बाईं ओर से, तब तक अंतर में जो भी आवाज़ आए उसे सुनना चाहिए। जब शब्द स्पष्ट हो जाए, तब आपको हाथों और कानों की ज़रूरत नहीं। तब जैसे ही आप आँखें बंद करेंगे और अपने ख्याल को आँखों के केंद्र में समेटेंगे, अपने आप ही शब्द के संपर्क में आ जाएँगे।
प्रश्न 223 क्या इसीलिए कभी-कभी जब हम एकाग्र या शांत होते हैं तब हमें शब्द सुनाई देने लगता है?
ये ठीक है। कभी-कभी जब आप अध्ययन कर रहे हों या बहुत गहराई से किसी विषय पर सोच रहे हों, तब आपको शब्द सुनाई देने लगता है, क्योंकि गहरे विचार की अवस्था में एकाग्रता हो जाती है।
प्रश्न 224 मैंने सुना है कि जो लोग सत्संगी ना भी हों, उन्होंने भी मृत्यु के समय शायद अर्धचेतन अवस्था में कहा है कि उन्हें संगीत सुनाई दे रहा है। क्या यह शब्द का संगीत भी हो सकता है?
केवल मृत्यु के समय ही नहीं, वे अपने जीवन काल में भी वो संगीत सुन सकते हैं। जैसे ही आँखों के पीछे उनका ध्यान थोड़ा बहुत एकाग्र होगा, उन्हें उसी समय शब्द की आवाज़ सुनाई देने लगेगी। कभी-कभी अगर शांत स्थान पर कोई व्यक्ति एकाग्र होकर पुस्तक पढ़ रहा हो तो भी वो ये आवाज़ें सुन सकता है। वो सोचता है कि शायद कमरे में कोई संगीत बज रहा है, पर वो ये नहीं जानता कि ये क्या है। ऐसा कुछ लोगों के साथ होता है, उनके साथ भी जो सत्संगी नहीं हैं। लेकिन वे इस शब्द के प्रति सचेत नहीं होते, इसलिए वे इसकी ओर कोई खास ध्यान नहीं देते। कुछ लोग तो ये सोचकर कि उनके कानों में कुछ दोष है, डॉक्टर के पास तक पहुँच जाते हैं। थोड़ा सा भी आँखों के केंद्र पर ध्यान एकाग्र होने से आप वो दिव्य संगीत सुन सकते हैं। मृत्यु के समय जब आत्मा शरीर से सिमटती है तो कुदरती तौर पर एकाग्रता हो जाती है और कुछ लोगों को वो आवाज़ सुनाई देने लगती है, पर इसका उन्हें कोई फ़ायदा नहीं होता। वो आवाज़ उन्हें ऊपर की ओर नहीं खींचती। आँखों के केंद्र या तीसरे तिल पर शब्द की धुनकार हमेशा हो रही है, पर वे लोग शब्द से जुड़े नहीं हैं और उन्हें नामदान नहीं मिला है, इसलिए शब्द उन्हें ऊपर की ओर नहीं खींचेगा।
प्रश्न 225 कोई शख्स भीड़ में घूम रहा हो या किसी ऐसी जगह हो जहाँ शब्द की ओर उसका कोई ख्याल ना हो और वह सुमिरन या भजन भी ना कर रहा हो और शब्द सुनने के बारे में बिल्कुल ना सोच रहा हो तो क्या ये संभव है कि ऐसे मौके पर भी उसे शब्द सुनाई दे? या ये केवल भजन सुमिरन के समय ही संभव हो सकता है?
यह बिल्कुल संभव है और कभी-कभी बहुत अजीब स्थानों या परिस्थितियों में शब्द बहुत स्पष्ट सुनाई देने लगता है। कभी-कभी ये आवाज़ आपके लिए चेतावनी भी हो सकती है और आपको गलत परिस्थिति से दूर रखने के लिए मालिक की दया भी हो सकती है, ताकि आप शब्द को सुनने में लगकर उस गलत वातावरण से बच सकें।
प्रश्न 226 महाराज जी, आपने संतमत दर्शन भाग दूसरा में एक महिला को पत्र लिखा है। उस महिला को घंटे की आवाज़ सुनाई दी थी और उसने समझा कि जो कार्य वह करने जा रही थी, घंटे की आवाज़ का सुनाई देना उसको करने के लिए प्रोत्साहन था। पर आपने अपने उत्तर में लिखा है कि वह प्रोत्साहन नहीं था, बल्कि उस काम को ना करने की चेतावनी थी।
ये बात उसके पत्र के जवाब में कही गई होगी, क्योंकि आप नहीं जानती कि उसने और क्या लिखा था।
ये पत्र हमेशा पूछे गए सवालों या समस्याओं के बारे में होते हैं, इसलिए उन्हें हमेशा सबके लिए नहीं लिया जाना चाहिए।
क्या आप बताएँगे कि जब कोई सत्संगी किसी विशेष परिस्थिति में अथवा कुछ लोगों से बातचीत करते हुए घंटे की आवाज़ से पहले की कुछ आवाज़ें सुनता है तो वह क्या करे? क्या उन आवाज़ों का उपयोग अच्छे और बुरे कामों में भेद करने के लिए किया जा सकता है?
आप इन बातों की छानबीन नहीं कर सकते। अगर आपको धुन सुनाई देने लगती है तो भी आप उसके आधार पर यह तय नहीं कर सकते कि आपका कार्य उचित है या अनुचित। आपको शब्द सुनाई दे रहा है, केवल इसी आधार पर आप ये निर्णय नहीं कर सकते कि आप जो भी काम करने जा रहे हैं वो उचित है। आप अपनी अंतरात्मा का उपयोग करें, जो भजन सुमिरन से उत्तम तथा तीव्र होती जाती है। अगर आप अपना रूहानी अभ्यास बराबर करते रहेंगे और शब्द सुनते रहेंगे तो आपको अपनी अंतरात्मा से सही उत्तर मिलेंगे। शब्द इसीलिए है कि आप उसे सुनें, लेकिन अगर किसी खास समय पर शब्द के सुनाई देने की छानबीन करने की कोशिश करेंगे तो हम गुमराह हो सकते हैं, हम गलत मतलब निकाल सकते हैं। तब हम अपने कार्यों को उचित मानना शुरू कर देंगे, जो गलत भी हो सकते हैं।
प्रश्न 227 हज़रत ईसा ने कहा है कि हवा चलती है, तुम्हें उसकी आवाज़ सुनाई देती है, लेकिन तुम ये नहीं कह सकते कि आवाज़ कहाँ से आ रही है और किधर जा रही है। क्या आप इसके बारे में अपने विचार प्रकट करने की कृपा करेंगे?
हज़रत ईसा का मतलब है कि शब्द की तुलना तेज हवा की आवाज़ से की जा सकती है। अगर आप कमरे के अंदर बैठे हुए बाहर तेज हवा की आवाज़ सुने तो आपको पता नहीं लगेगा कि हवा किस तरफ़ से आ रही है और किस तरफ़ जा रही है। इसी प्रकार जब आप अंदर जाते हैं तो आपको शब्द सुनाई देता है, लेकिन आप उसके स्रोत को नहीं जान सकते कि वो कहाँ से आ रहा है, क्योंकि आप उसके स्रोत तक पहुँचे ही नहीं हैं। हज़रत ईसा कहते हैं कि आप शब्द को सुनेंगे, पर उसके मूल स्रोत को नहीं जान सकेंगे। आप ये नहीं जान सकेंगे कि वो ऊपर से आ रहा है या नीचे से, दाएँ से आ रहा है या बाएँ से। आप केवल शब्द को सुनेंगे। हज़रत ईसा ने अंदर की धुन की तुलना केवल तेज हवा के चलने से की है, पर हम इसकी तुलना बहुत सी दूसरी आवाजों से भी करते हैं, जैसे कि टेलीफोन के खंबे में गूंजने वाली झंझनाहट की आवाज़, पुल पर से गुजरती हुई रेलगाड़ी की आवाज़, या पतझड़ के समय सूखी पत्तियों की खड़खड़ाहट की आवाज़। हज़रत ईसा अपने कथन में शब्द की आवाज़ को उदाहरण द्वारा समझा रहे थे।
शम्स तबरेज कहते हैं, मुझे शब्द की निराली आवाज़ सुनाई दे रही है। न वो अंदर से आ रही है, न बाहर से, न दाईं ओर से, न बाईं ओर से, न पीछे से, न सामने से, न पूरब से, न पश्चिम से, और न पानी, हवा, आग, मिट्टी, आसमान से। तू पूछेगा कि फिर वो आवाज़ कहाँ से आ रही है? उसी ओर से जिस ओर तू तलाश कर रहा है। तू पूछेगा कि किस ओर मुँह करूँ? उस ओर मुँह कर जिस ओर से वो बादशाह आ रहा है, जिस ओर से खुश्क मछली पानी पाकर ज़िंदा हो जाती है, उस ओर जहाँ से मूसा को नूर नज़र आया था और जहाँ से फलों का पकना नसीब होता है, उस ओर मुँह कर जिधर से पत्थरों को लाल और हीरे बनने की ताकत मिलती है, उस ओर जिस ओर काफिर भी मुसीबत के वक्त मुँह करता है। जब काफिर इधर दुख देखता है तो उधर जाता है। उस तरफ़ के बारे में कुछ बयान करने का फ़ायदा नहीं है। नहीं तो अगर काफिर भी उसे सुनते तो कुफ्र से छूट जाते। शम्स तबरेज के कथन का भाव है कि वो आवाज़, वो शब्द परमात्मा का रूप है। इस सृष्टि का कर्ता और आधार है और उसकी धुन सर्वव्यापक है।
प्रश्न 228 अगर बाएँ कान से आवाज़ आए तो उसे रोकने के लिए हमें क्या करना चाहिए?
आप कुछ भी नहीं कर सकते। हम फिजूल ही बाईं ओर की आवाज़ के बारे में परेशान होते हैं। आमतौर पर हमें बाईं ओर नहीं जाने दिया जाता। बाईं ओर की आवाज़ के बारे में केवल इसीलिए समझाया जाता है कि हम ये समझ लें कि ऐसी भी आवाज़ें हैं जो धोखा दे सकती हैं, हमें गुमराह कर सकती हैं। लेकिन सतगुरु हमें कभी बाईं ओर नहीं जाने देते। शुरू शुरू में हम ये निश्चित नहीं कर पाते कि आवाज़ दाईं ओर से आ रही है या बाईं ओर से। कभी हमें लगता है कि ये बाईं ओर से आ रही है, कभी लगता है कि दाईं ओर से आ रही है, और कभी ऐसा लगता है कि शायद ये मस्तक के बीच में से आ रही है। सबसे अच्छा यही है कि हम अपने ख्याल को मस्तक के बीच में रखें और आवाज़ को सुनें, चाहे वो किसी भी ओर से आ रही हो। एकाग्रता की सहायता से ये स्पष्ट और साफ़ हो जाएगी और तब आप जान सकेंगे कि ये दाईं ओर से आ रही है या बाईं ओर से, उससे पहले नहीं। एकाग्रता होने पर अगर ये बाईं ओर से भी आती हो तो आप उस आवाज़ पर ध्यान मत दीजिए, आप सुमिरन करते जाइए।
प्रश्न दो सौ उनतीस।
जब शब्द बहुत धीमा हो या स्पष्ट ना हो, तब क्या शब्द सुनने के साथ साथ अंतर में सदगुरु से प्रार्थना करने की कोशिश भी करनी चाहिए?
जब आप शब्द सुनने की कोशिश कर रहे हों तो उस समय कोई भी ख्याल नहीं आने देना चाहिए। आपका पूरा ध्यान शब्द धुन में होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि आप अपने मन से बातें करने लगें, क्योंकि तब तो मन सैकड़ों चीजों के बारे में सोचना शुरू कर देगा। आपको चाहिए कि मन को स्थिर करें और शब्द धुन की ओर पूरा ध्यान देने की कोशिश करें। जो भी समय आप भजन सुमिरन में लगाते हैं, वो तो अपने आप ही प्रार्थना है। जोर जोर से पुकारने की जगह आपको चाहिए कि अंदर दरवाजे को खटखटाएं। आपका दस्तक देना या खटखटाना ही काफी है। ये अंदर बैठी हस्ती को द्वार खोलने के लिए प्रेरित करेगा। जो भी समय हम सुमिरन और शब्द को सुनने के लिए देते हैं, वो प्रार्थना करना ही है। यही उस दरवाजे को खटखटाना है। इसलिए हमें शब्द को सुनते समय प्रार्थना करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए।
प्रश्न 230 क्या शब्द को सुनते समय हमें ध्यान भी करना चाहिए?
शुरू शुरू में तो नहीं करना चाहिए, लेकिन जब आपको अंदर प्रकाश या सतगुरु के नूरी स्वरूप के दर्शन होंगे, तब शब्द को सुनते हुए भी अपने आप स्वरूप का ध्यान होता रहता है। लेकिन शुरू शुरू में ध्यान केवल सुमिरन करते समय ही करना चाहिए। सुमिरन हमें अंतर में एक खास सीमा तक ही ले जा सकता है। ऊपर जाने पर हमें सुमिरन को छोड़ देना पड़ता है। जब सतगुरु का नूरानी स्वरूप दिखाई देने लगता है तो सत्संगी का ध्यान उसमें लीन होना शुरू कर देता है और तब सुमिरन छूट जाता है। उस समय हम सुमिरन नहीं करते, क्योंकि सतगुरु के सिवाय हमें और किसी चीज का होश ही नहीं रहता। वही शब्द और वही प्रकाश है। हम सुमिरन करना भूल जाते हैं, हमें उसका ख्याल ही नहीं रहता और ना ही तब उसकी जरूरत रहती है। लेकिन उस अवस्था तक पहुंचने के लिए शुरू शुरू में हमें सुमिरन के साथ ध्यान भी करना पड़ता है। शब्द को सुनते समय हमें सुमिरन और ध्यान की चिंता नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर हम गुरु के बारे में सोचने की कोशिश करेंगे तो शब्द के साथ जुड़ने के लिए हम आवश्यक एकाग्रता प्राप्त नहीं कर पाएंगे। जब हम सतगुरु के स्वरूप का ध्यान करने की कोशिश करते हैं तो मन की प्रवृत्ति बाहर भागने की होने लगती है। कभी वो गुरु को सत्संग में बैठा देखता है, कभी सेवा में, कभी उनको चलते फिरते तो कभी बात करते, और तब हम शब्द को सुनना भूल जाते हैं। आपको चाहिए कि केवल आंखों के केंद्र पर रहें और जो भी आवाज अंदर आ रही हो उसे पूरे ध्यान से सुनने की कोशिश करें।
प्रश्न 231 महाराज जी, बड़े महाराज जी ने परमार्थी पत्र भाग दूसरा में कहा है कि हम चाहे पूरी ज़िंदगी शब्द सुनते रहें, परंतु जब तक हमारी निरत जागृत नहीं होती, तब तक रूहानी चढ़ाई नहीं हो सकती।
हमारी आत्मा की दो शक्तियाँ हैं, सुनने की शक्ति तथा देखने की शक्ति। देखने की शक्ति निरत है और सुनने की शक्ति सुरत है। सुरत के द्वारा हम शब्द को सुनते हैं और निरत के द्वारा प्रकाश को देखते हैं, लेकिन आवाज़ और प्रकाश दोनों का स्रोत एक ही है। प्रकाश शब्द में से और शब्द प्रकाश में से आता है। दोनों अंत में एक रूप हो जाते हैं। हमें शब्द के द्वारा अपने घर की दिशा का पता चलता है और प्रकाश की सहायता से हम अपना रूहानी सफ़र तय करते हैं। शब्द और प्रकाश दोनों साथ साथ चलते हैं।
निरत को जागृत करने से बड़े महाराज जी का क्या तात्पर्य है?
निरत को जागृत करने का भाव है एकाग्र होने के लिए सुमिरन और ध्यान के ज़रिए ख्याल को आँखों के पीछे अधिक एकाग्र करना। अक्सर हम शब्द सुनने पर ज़्यादा ध्यान देते हैं क्योंकि हमें शब्द सुनना ज़्यादा अच्छा लगता है। लेकिन जब हम सुमिरन की ओर ध्यान नहीं देते तो निरत जागृत नहीं होती और एकाग्रता अधूरी रहती है। जिस क्षण भी एकाग्रता पूरी होती है, उसी समय प्रकाश दिखाई देता है। निरत खुल जाती है और शब्द तेज़ी के साथ खींचने लगता है। अगर हम निरत को जागृत करने की कोशिश नहीं करेंगे, अर्थात सुमिरन के द्वारा एकाग्र होने की कोशिश नहीं करेंगे तो हमें शब्द सुनाई तो देगा, पर वो हमें अपनी ओर खींचेगा नहीं। शब्द धुन आपको तभी खींचेगी जब आपकी एकाग्रता पूर्ण होगी, और जैसे ही पूरी एकाग्रता हो जाएगी, आपको प्रकाश दिखाई देने लगेगा। यही निरत का जागृत होना है।
प्रश्न 232 महाराज जी, परमार्थी पत्र भाग पहला में बाबा जी महाराज ने कहा है कि शब्द सुनते समय निरत को ऊपर की ओर एकाग्र करना चाहिए। इसका क्या अर्थ है?
सुरत या सुनने की शक्ति शब्द को पकड़ती है और निरत या देखने की शक्ति को प्रकाश के साथ एक होना है। जब आपको प्रकाश दिखाई दे और साथ ही शब्द भी सुनाई दे, तब आपको चाहिए कि शब्द को सुनते हुए अपने निरत को ऊपर की ओर रखने की कोशिश करें। शब्द के साथ ऊपर जाने की कोशिश बंद करके अपने ख्याल को सिर्फ़ प्रकाश में ही ना लगाए रखें। निरत को ऊपर रखने का अर्थ है कि प्रकाश के साथ ही शब्द को भी सुने। कभी-कभी सत्संगी प्रकाश में ही मस्त हो जाता है और शब्द के साथ आगे नहीं जाना चाहता, लेकिन हमें शब्द और प्रकाश दोनों के साथ जाना है।
प्रश्न 233 कुछ योगी जो योग के आसन करते हैं, अपने सभी चक्रों को जागृत करते हैं। वे नाम के विषय में जानते हैं, पर वहाँ तक पहुँच नहीं पाते।
जैसा कि आपने बहुत से योगियों के जीवन के बारे में पढ़ा होगा, वे प्रकाश को देखते हैं, प्रकाश में विश्वास करते हैं और प्रकाश के सहारे रूहानी सफ़र भी करना चाहते हैं। लेकिन वे सोचते हैं कि अंदर सुनाई देने वाला शब्द उनके रास्ते में विघ्न डालता है। वे शब्द को नहीं समझते और सोचते हैं कि शब्द उनको प्रकाश के रास्ते से भटकाता है। असल में वे ऊपर शब्द के सहारे ही जा सकते हैं। प्रकाश उस शब्द में से ही आ रहा है, कहीं और से नहीं। पर वे केवल प्रकाश के बारे में ही जानते हैं, शब्द के बारे में नहीं। इसलिए वे शब्द से बचना चाहते हैं, उसे ग्रहण करने की कोशिश नहीं करते, क्योंकि वे समझते हैं कि शब्द उन्हें आगे प्रगति नहीं करने देगा।